जय जिनेन्द्र बंधुओं, मैं Ravi_jain_guruji आज शनिवार और राहु काल प्रातः 9 बजे से 10:30 बजे तक रहेगा। इस बीच में हमें कोई भी नया कार्य आरंभ करने से बचना चाहिए। और अब बात करते हैं आज के राशिफल की। मेष राशि वाले नौकरी में सुधार के चांस, लेकिन खर्चे पर अंकुश लगाएं। क्या करें? नए मंदिर जी या स्थानक में अवश्य जाएं और दर्शन लाभ लें। वृषभ राशि वाले अनावश्यक खर्च से बचें, स्वास्थ्य का ध्यान रखना बहुत जरूरी। क्या करें? 5 बादाम बेदी पर ओम ह्रीम श्री पदम प्रभु जिनेन्द्राय नमः बोलकर चढ़ाएं। मिथुन राशि वाले रिश्तों में तालमेल बैठाएं, नए वाहन का भी आज बहुत अच्छा योग। क्या करें? भोजन में खीर अवश्य लें। कर्क राशि वाले दिन की शुरुआत अच्छी रहेगी, पर यात्रा से आज बचें। क्या करें? घर पर अधिक समय व्यतीत करें। सिंह राशि वाले आलस्य आपका दुश्मन बनेगा, नए रिश्ते बनने के आज चांस। क्या करें? घर लौटते समय खाली हाथ ना आए, कुछ ना कुछ लेकर प्रवेश करें। कन्या राशि वाले शुभ समाचार मिलने का योग, मन काबू में रखें। क्या करें? ओम ह्रीम श्री अभिनंदन नाथ जिनेन्द्राय नमः की एक माला हल्की आवाज में फेरें। तुला राशि वाले खाने में संयम बरते, पड़ोसियों के संपर्क में रहें। क्या करें? श्री चंद्रप्रभु चालीसा हल्की आवाज में पढ़ें। वृश्चिक राशि वाले कोई परेशानी हो सकती है, दिन साधारण है। क्या करें? श्री भक्तांबर जी का 2 नंबर का काव्य 21 बार पढ़ें। धनु राशि वाले सेवकों से सावधान रहने की आवश्यकता, जीवन साथी का भी ख्याल रखें। क्या करें? 125 ग्राम काले उड़द दान करें या उससे अधिक कितने भी। मकर राशि वाले बच्चों पर क्रोध ना करें, समझदारी से काम लें। क्या करें? एक घड़ी 24 मिनट का मौन अवश्य रखें।
कुंभ राशि वाले, समय अच्छा है, नवीन संपत्ति का भी आज बहुत अच्छा योग। क्या करें? हल्दी चंदन का टीका माथे पर लगाएं। मीन राशि वाले, क्रोध को काबू में रखें, रुका पैसा मिलने का भी आज योग। क्या करें? ओम ह्रीम श्री कुंथुनाथ जिनेन्द्राय नमः की एक माला फेरें। राशिफल के पश्चात बंधुओं, अब बात करते हैं आज की सलाह की। देखिए, आज की सलाह में ध्यान रखें, अगर आप अपने शत्रुओं से पीड़ित हैं, आपके शत्रु आपके ऊपर हमेशा हावी रहते हैं, तो आपको चाहिए कि श्री भक्तांबर स्तोत्र का 30 नंबर का जो काव्य होता है उसकी एक माला आप रोजाना फेरें। अगर आप ऐसा करेंगे तो निश्चित रूप से आपके जो शत्रु हैं वो प्रभावहीन होंगे और उनका कोई भी प्रभाव आपके ऊपर हावी नहीं होगा। तो ध्यान रखें, श्री भक्तांबर स्तोत्र का 30 नंबर का काव्य शत्रु प्रभाव को निष्क्रिय करने के लिए होता है। और बंधुओं, अब बात करते हैं आज की मेल की। ये मेल हमें भेजी है रामजी लाल जी ने सूरत गुजरात से। लिखते हैं, गुरुजी जय जिनेंद्र, चरण स्पर्श। नौकरी में मन नहीं लग रहा है, व्यापार करने की स्थिति नहीं है, सोच सोच कर सिर दर्द रहने लगा है, मैं क्या करूं? देखिए रामजी लाल जी, मैं आपको बता दूं, अभी आपको 3 साल और नौकरी करनी चाहिए। अभी आपकी कुंडली में शनि की महादशा चल रही है, जिसको समाप्त होने में 3 साल हैं। अगर आप आराम से नौकरी करते हुए ये 3 साल निकालते हैं तो उसके बाद जो बुध की दशा आएगी वह आपको व्यापार करा देगी और उस व्यापार में आप सफल भी हो जाएंगे। आपका 3 साल का समय आराम से निकले, व्यापार जॉब में आपका मन लगे, इसके लिए आपको 2 उपाय करने चाहिए। एक माला रोजाना फेरें, ओम ह्रीम श्री मुनि सुब्रतनाथ जिनेन्द्राय नमः, और दूसरा शाम के समय चंदा प्रभु चालीसा पढ़ें। अगर आप ऐसा करेंगे तो ये 3 साल का समय आप आराम से निकाल लेंगे। और इसी के साथ बंधुओं, आपकी भी कोई समस्या या जिज्ञासा है तो आप हमें मेल कर सकते हैं। हमारी मेल आईडी लगातार फ्लैश हो रही है। आपका दिन शुभ और मंगलमय हो, इसी भावना के साथ सभी को जय जिनेंद्र।